हेलो एन वेलकम बैक तुमा यूट्यूब चानल आज हम बात करेंगे SP 125 कम्यूटर सेग्मेंट की बाइक के बाइक यह कम्यूटर सेग्मेंट की बाइक है और आज मैं इसके बारे में पूरा डीटेल रिवीव आपको दूँगा और साथ ही यह भी डिसकस करेंगे कि क्या यह बाइक आपको लेनी चाहिए या नहीं अगर आप office going कोई बाइक देख रहे हो तो उसके लिए यह बाइक कैसी रहेगी तो चलिए हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं और अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा तो चलिए इसके बारे में जानते हैं अगर बात करे तो फ्रंट में हमें LED हेडलाइट देखने को मिलता है साथ ही बल्ब इंडिकेटर इसमें हमें 80y100 सेक्षन के फ्रंट टैस देखने को मिलते हैं और ये वाला जो variant है ये drum variant है इसके साथ डिस्क वाली variant भी आती है आप जो आपको जो अच्छा लगे आप उसके साथ जा सकते हो यहां हमें एक reflector देखने को मिलता है और मैं आपको बता दूँ ये एक 5-speed gearbox के साथ आती है जो कि BS6 compliant engine 125cc की है इसमें हमें kick भी देखने को मिलता है sideways इसके looks को आप देख सकते हो tank के पास यहां पर fibers इस model में दिये गये हैं जो इसके looks को काफी enhance करती है अब अगर meter console की बात करें तो इसमें हमें इंजन माल फंक्शन लाइट नेट्रल लाइट डिपर गियर इंडिकेटर फ्यूल इंडिकेटर और करेंट माइलेज भी यहां पर सो होता है इधर इको इंडिकेटर दिया हुआ है अगर आप एवरेज स्पीड पर चलोगी तो यह ग्रीन कलर का जलता है अगर आप रेव करोगे बाइक को तो उसका कलर चेंज होता है डैट मींस कि आपको माइलेज जो निकल के आएगी वो कम हो जाती है अगर आप रेव करते हो तो यह साथ ही इसमें हमें साइलेंट स्टार्ट देखने को मिलते हैं अभी मैं आपको स्टार्ट करके बताता हूं देख सकते हैं इसका एग्जॉस्ट नोट मैं अभी आपको सुनाते हैं इसका इंजन जो है वो पूरी तरह रिक्वाइंड है जिसके वज़े से हमें वाइबरेशन्स नहीं देखने को मिलते हैं वाइक से यह जो टैंक है गाईज यह 12 लेटर का टैंक है वो काफी ब्रॉड लगता है देखने में इसमें हमें सिंगल सीट देखने को मिलता है अब देख सकते हो अब बात करें इसके रियर पॉर्शन की तो इसमें हमें LED मिलते हैं बैक लाइट और बल्ब इंडिकेटर्स देखने को मिलते हैं रियर में हमें 80 x 100 के ट्यूबलेस टायर्स देखने को मिलते हैं और इस बाइक में हमें 60 kmpl की माइलेज भी देखने को मिलते हैं अगर इसके प्राइस की बात करें तो वह है 80,000 रूपीज एक सोरूम ड्रम वाले वेरियंट की अगर इस बाइक को आप आफिस वर्क के लिए लेना चाहते हो तो यह बाइक आपके लिए पाफेक्ट चॉइस होगी सबाइक के बारे में मैंने आपको सारी बाते बता दी वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना मिलते हैं नेक्ट वीडियो में